आज इस दुखत घटना पर हम सब चर्चा के लिए यहां इकठे हुए हैं हम सब इस विशे से आहा थें मरने वाला किसी भी धरम का हो लेकिन वो भारतिय था ऐसा मैं मानती हूँ कि वो भारतिय ही था बंगला देश से आयर में कुछ गुजपैटिय हो तो उसकी जानकारी मुझे नहीं है अध्याष जी 51 लोगों की मृत्यू हुई है और 500 लोग अस्पतालों में उपचार के लिए है इसकी पुनावृति देश में कहीं ना हो इस उमीद के साथ हम लोग अपनी दलगत राजनीती से उपर उठकर इस विशे पर चर्चा करेंगे इसकी मैं उमीद तो जरूर कर सकती हूँ लेकिन ये कहना आसान है करना जरा मुश्किल है खास्तोर पर जब कुछ लोगों ने इसके राजनेतिक फायदे उठाए हो और जैसे ही ये इंवेस्टिगेशन सामने आती है तो पता चलता है कि अंकित शर्मा नाम का एक आईवी के अफसर को चार सो बार चाकू मारा गया और पोस्ट मॉर्टन में उसकी अंतरियां यानि इंटेस्टाइन ठीच कर बाहर निकाली गई हो आप मुझे बताए किस दंगे में इस तरीके की हरकत करने का समय होता है और अरे सुनने की कुवात रखिये जी मैं आपको ये इसलिए कहना चाहती हूँ कि इस तरीके की घृणा और नफरत फिरफ एक कटर पंती ही कर सकता है और उस कटर बात को पंपाने वाले लोग कौन है आज मुझे लगता इस सदन को उस पर भी चर्चा करनी होगी और खास तोर पर अगर इसकी डीटेल में जाया जाए तो सीलंपूर का वो इलाका है जहां 2018 में आईसिस का एक मॉड्यूल तोड़ा गया था और बहुत सारे बॉम और बाकी चीजें 2019 में उस जखिरे को निकाला गया था तो इसके पीछे ये साज़िशे भी सामने आई है कि PFI के लोगों की कुछ फंडिंग है आईसिस से जुड़े हुए लोगों को इकठा कर रहे हैं और जोज सौरोस नाम के व्यक्ति ने जो कि एक हंगरी से निकला हुआ व्यक्ति जो कि आज अमेरिकन सिटिजन है बहुत बड़ा बिस्निसमेन है एक बिलियन डॉलर उसने देने का कि भारत के नाशनलिजम को खतम करने के लिए उसने प्लेज किया है और उसकी जो संसा है उसमें बोर्ड मेंबर कोई और नहीं बलकि हर्श मंदर है जो कि एनेसी के भी मेंबर थे और नाशनल एडवाइजरी काउंसल किसने बनाई थी कब बनाई थी किस कारण से बनाई थी उसका जवाब तो मुझे 100% मालूम है अधीर जी को बहुत अच्छे से पता होगा और साथ ही जब अधीर जी ने इस तरीके की बाते की है तो मैं इनको मुसॉलमी का एक और कांज बता देना चाहती हूँ इन्होंने का कि हटगेवार के गुरू मुसॉलमी थे तो शायद उनको पता नहीं कि आपके पीछे जो व्यक्ति बैखे उनके नाना जी मुसॉलमी की आर्मी में काम करते थे ये भी ज़रा पता कर लीजेगा तो इतिहास के कुछ पन्ने ऐसे होते हैं जो कि हमेशा याद रखे जाते हैं अब जब आप दूसरों के घावों को पुरेटते हैं तो याद करिए कि वो आपकी तरफ भी जरूर उठेंगे प्रशन दुख की बात ये है कि इन सब सीजों से एक बात सामने आई कि एक संगठित रण नीती थी और ये संगठित रण नीती उन्हीं शक्तियों द्वारा एक शक्ति प्रदर्शन का तरीका था जो की आज राज़्यतिक समर्थ अपना खोच चुके हैं और इस पूर्भियोजित साज़िश के तहट इस काम को मुकमल किया गया फारुक सैजल फारुक नाम के व्यक्ति जो की राजधानी स्कूल के नाम से एक स्कूल चलाते है उनका स्कूल सलामत है लेकिन अरुन नाम के एक स्कूल को जला दिया जाता है दोनों भगल में हैं ताहिर हुसेन की इमारत ताहिर हुसेन आपने आम आदमी पार्टी का जिक्र किया तो मुझे लगा कि मैं पीछे ना रह जाओं आपसे तो मैं नाम लेकर बताना चाहती हूँ ताहिर हुसेन जो की आम आदमी पार्टी के पार्शद है उनके घर की इमारत से कई सारी बॉम फेके गए केटापुल्ट यानि गुलेल जिसको कहा जाता है वो गुलेल अरे तुब गुलेल का इस्तिमाल हुआ और गुलेल का इस्तिमाल इस दंगे में बंदूक और गोला बारी से भी कही आदिक घातक साबित हुआ आप मुझे बताइए किसके घर के उपर लोहे के आंगल को जमा कर गुलेल रखी जाती है और एक स्थाजिश के तहट हर दसने घर के उपर एक गुलेल पाई गई हर दसने घर को इंगित करके गुलेल पाई गई और इटो का जखीरा शाय दिल्ली ने पहले कभी नहीं देखा था ऐसा इटो का जखीरा जो है वो भी यहाँ पर पाया गया कि दिगं के सफाई करमचारियों को समझ नहीं आया कि ये सड़क बनाने की कुवायत है कि बोरियों में भरकर उनको उपर ले जाया गया मॉल्टोवा जो कॉक्टेल है जिसे पेचल बंबादी फेका जाता है वो इस बारी कॉंटिटी में वहां मिले एसिड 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 अटाक महिलाओं ने उन मुस्लिम परिवारों की महिलाओं ने छट से किये जो कि कभी कोई सोच भी नहीं सकता और ये लोग अध्याग जी मुझे इन लोगों की बात देखते हुए एक एक शेर याद आ रहा है काश पर पारा चड़ाओ तो आयना बन जाता है लेकिन आयना दिखाओ तो पारा चड़ जाता है इन सकता पारा चड़ना तो सवभाविक है अध्याग जी इस पत्थ्रों का जखीरा तो हमने देखा ही और जिस तरही के से इने उपर पहुंचाया गया वो भी सोचने वाली बात है अंकित शर्मा नाम के व्यक्षी को 400 बार गाव किया और उसको मारा इन्हें याद आना चाहिए इन्हें याद आना चाहिए कि रतन लाल है कॉंस्टेबल को मारा गया गोलिया सीधे चलाई गई है और इस सब के बीच में अमिच शर्मा डी सीपी पुलीस वालों का मैं नाम इसलिए ले रही हूँ जो बीच बचाव सर्मे धंक से इस पर शाबू पाने के लिए उत्रे उनी के साथ मार्पीश की गई है और वहाँ पर लगा लगा ताथ पियें के दिरोग में ऐसे हत्यारों का इस्सेमाल किया गया हिंसा की घटनाएं हिंसा की घटनाएं हिंसा की घटनाएं जो लोग पुछते हैं पुलीष क्या कर रही ती ग्रे मंत्री क्या कर रहे थे मैं उनको बताना चाहती हूँ कि इस तरीके की मिसाईलों पर काबू पाने का काम कर रहे थे और ओल्ड मुस्तफा बाद में ओल्ड मुस्तफा बाद में सबसे अधिक एक मिट एक मिट किसी जातियो धर्म का नाम इस बहास में नहीं लेना है स्पीकर सार स्पीकर सार स्पीकर सार स्पीकर सार कुछ सच्चाई हैं जो प्रेस ने चुपाई हैं इसलिए मैं आपके अधेश का पालन करूँगी मैं आपके अधेश का पालन करूँगी स्पीकर सार मुस्तिफाबाद में सबसे अधिक गुनेल पाई गई है करावल नगर इट पथर बोरिया उन धरों पर पाई गई है एक मिट एक मिट बैट यह आप नियम कानून की बाते बताते हो आप नियम कानून की पालना करते हो क्या अधियक जी इट पत्थर और इस तरीके की चीजें जो कि गहरों के निर्मान के लिए उन घरों पर पाई गई है जहां पर निर्मान कारे चल ही नहीं रहा था और जहां पर निर्मान कारे चल रहा था वहां पर बोरिया खाली पाई गई है ये तो सही माइने में जाच का विशे है जाच की जो भी आएगा रिपोर्ट उसमें देखा जाएगा लेकिन करावल अगर शिर्विहाद जहाँ पर सबसे अधिक जो दंगे का और ये दंगा नहीं कहूंगी मैं कहूंगी एक सोथी समझी हिंसा थी उसमें जो पाया गया एक अलसंख्यों के मकान हैं दूसरी तरफ बहुत संख्यों के मकान हैं सबसे हरानी की बात है कि अलसंख्यों के मकान को कोई नुकसान नहीं हुआ बहुत संख्यों के सारे मकान दुकान सहस हो गई है अब आप मुझे बताईए अदेख जी यहां पर तो अदेख जी जरूरी नह जिनमें सास नहों, वो मुर्दा हो। जुशने को मिले और उसकी लफसार बिच्चे सामने इन लोगों ने उनको निर्वस्तर करके पेजाये जो टेशें से आ रही बच्चीयां थे। और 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 फिर्फ यही नहीं च्छतों के उपर खड़े होकर अश्लील हरकते अपने कपड़े उतार उतार के इन्होंने किये जो कि इस प्रिंसिपल का बयान है स्कूल के प्रिंसिपल का बयान है आप मुझे बताएए इस सदन में बैठा हुआ कौन सा व्यक्ति साथ देने को राजी है बताएए ऐसी हरकत क्या आप राजी है क्या है राजी है नहीं है ना और और इस सब के बीच में इस सब के बीच में इस सब के बीच में चाहे वो अमान कपिल मिश्रा पर लेकिन इस सब के लिए इस सब कारवाई के लिए ब्लेम किया गया अनुराग ठाकुर को प्रवेश वर्मा को जिनका बयान 20 तारीक का था 20 जनवरी का था और 20 जनवरी का अनुराग ठाकुर का बयान था चुनाव के दोरान और ये घटनाए है 23 सरवरी की और प्रवेश वर्मा का बयान 28 तारीक का था ये घटनाए 23 सरवरी की और इस सब के बीच में ब्लेम किया गया इस सब के बीच में ब्लेम किया गया कपिल मिश्रा को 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 ब्लेम किया उन लोगों को जिनोंने का कबर खुदेगी कपिल मिश्रा को जिम्मेवा ठहराया कि भारत के प्रधान मंत्री को जो कातिल कहने का रुद्बा रखते हैं कपिल मिश्रा को जिम्मेवा ठहराया जो अभी तक बहुत तमीज तहजीत की बाते कर रहे थे भारत के ग्राय मंतरी को तड़ी पार कहने के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवार ठहराया वहाँ पर लड़कियों के सामने उल्टी हर्कते पुरुशूने के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवार ठहराया सारूप फैजल को बचाने के लिए कपिल मिश्रा को जिम्मेवार ठहराया दिल्ली में उन लोगों को जिन लोगों की राजमीदी खतम हो चुकी है पैरो तले और जो किसी के कोई Minority Vote Bank की राजमीदी करते हैं उनको बचाने के लिए कपिल मिश्रा को किस किस चीज के लिए जिम्मेवार ठहरा होगे जब ये सब राइटिंग के लिए इस सब हिंसा के लिए जिम्मेवार कुछ और ही लोग थे और ये किस तरीके का और मैं इसके लिए सही माइने में प्रेस के कुछ लोगों को JNU जानिय आप इस पूरे प्रक्रण को देखिए, आप पाएंगे कि ये सब चीज शुरू हुई C.A. का सो कॉल विरोध को लेकर, C.A. के विरोध में सबसे पहले JNU के कुछ छात्र खड़े हुए, और सबने समझा ये तो C.A. का विरोध है, अब C.A. का विरोध किसलिए, कि कुछ अल शिफ्ट होता है जामिया में, जामिया में पुलीस थोड़ी सक्षी करती है, तो पुलीस को डिफेंसिव करके कि ये पुलीस जो है, वो व्यक्ती की बोलने की आजादी के खिलास है, ऐसा यल्जाम पुलीस पर लगा दिया जाता है, तो पुलीस थोड़ी डिफेंसिव हो ज दिसम्बर 2019 को अरे उससे पहले की फुटेज भी देखो अध्याग जी वो लाइब फुटेज उससे पहले की भी देखो जो मार्साथ करके लाइबरी में मुपर गंचा बैठ पहने कर बैठ जाते किताबे बंद होके पढ़ना शुरू करते हैं वो फुटेज भी देखनी चाहिए अध्याग जी 14 दिसम्बर को रामलीला मैदान में कॉंग्रेस की एक रैली होती है उस रैली में सोनिया जी का बयान है आरपार की लड़ाई होगी सड़कों पर सब निकलो प्रियंका जी का बयान है कि कायर होते हैं जो घर से नहीं निकलते राहुल जी यहां बैठे इन्होंने भी काफी उतेजनात मक्त बयान दिये 14 तारीक के इन सब बयानों के बाद 15 दिसम्बर को शाहिन बाग में लोग बैठना शुरू कर देते हैं और शाहिन 14 के बाद 15 से यह हर्ता चुरू होती है तीन महीने तक बिल्ली की सड़कों को रोग कर यह लोग बैठते हैं और उसके बाद 17 तारीक को उमार खालिक का बयान है कि डॉनाई ट्रंप देश में आएंगे और हमें सड़कों पर उतरना है उनको बताना है कि हिंदुस्तान के हुक्मरान जंता के खिलास है 19 तारीक को वारिस पठान का बयान है कि हम 15 प्रतिश्यत भले ही हो 85 परसंट पर भारी पड़ेंगे अब आप मुझे बताईए कि इन सब चीजों के लिए आप कपिल मिश्रा को जिन्देवार ठहराएंगे इन सब के लिए आप दिली पुलीस को जिन्देवार ठहराएंगे उक्साने का काम और कट्टर पंदी का काम तो इस देश में बहुत दिन से चल रहा था और अरे भाईया अगर अगर रोक दिया होता तो आप ही कहते इस देश में बोलने की आजादी नहीं है अपने विचारों की आजादी नहीं है विचारों और इसी की वज़ा से पुलीस डिफेंसिव मोड में थी और कुछ जजिस कुछ के मैं नाम नहीं लूँगी लेकिन जजिस कुछ का मानना है जब तक धरना हिंसात्मक ना हो तब तक पुलीस कारवाई नहीं करेगी अब धरना कब हिंसात्मक होगा ये बैठके कौन ते करेगा ये कौन ते करेगा और जिन जजिस के इन्होंने नाम लिये इनको बहुत experience है जजिस के appointment से लेकर बाखी चीजे लिखवाने का इसलिए ये जानते हैं क्या क्या होता है इनको ये नहीं पता कि बिना recommendation के सरकारे transfer नहीं करते हो transfer ही किया था transfer तो पहले हो चुका था मैं तो कहूंगी एक दिन कि IB की जो reports है ना कुछ लोगों के बारे में उनको public कर देना चाहिए ये सब को समझ आ जाएगा कि किसका transfer क्यों करके हुआ है अद्याख जी अद्याख जी अद्याख जी अरे कर देना चाहिए अद्याख जी आपको आपको ये सोचकर मज़े कम से कम सोचकर ये दुख जरूर होता है कि इस देश के अंदर जहां हम विकास की राजनिती करना चाहते हैं और पिछले पाँच साल उसी विकास की राजनिती की है कुछ लोगों ने जब इस देश के अंदर लोगों को प्रधान मंत्री आवास योजना में घर दिये गए लोगों का मजभ देख कर दिये गए थे जब ग्यास के सिलिंडर दिये गए तो मजभ देख के दिये गए थे आयुश्मान भारत का फाइदा दिया गया तो मजभ देख के दिया गया यह लोग कैसे उस बात को भड़का सकते हैं मैं I can think that rank and file of minority community may not understand the nitty-gritty of law because of the limitations लेकिन यहां बैठे हुए जितने नेता हैं वो तो सब बहुत पड़े लिखे हैं उनको यह बात समझ नहीं आ रही वो क्यों इस तरीके की अवबाय पहलाने में लगे हुए हैं जिससे देश बिखरे यही कारण है अकलियत में तो कारण यह है कि वो लोग जो इस्लामिस्त है वो इस देश में वो इस देश में कभी legislature में बहुत एमियत नहीं रखते थे कभी उनकी संख्या बहुत जादा नहीं थी लेकिन वीटो पावर अपने वोट बैंक की राजनीती करते हुए उसको जरूर एक्सरसाइज करते थे और अगर वो वीटो पावर को एक्सरसाइज नहीं करते तो जाहिर है 370 जो की temporary provision था कब का हड़ जाना चाहिए था तीन तलाग खानून ने कभी मानियता नहीं दी कब की हड़ जानी चाहिए थी सर मैं बताना चाहरी हूँ आप सुनिये थोड़ा पेशेंटली राइट का संबन तो ये सब grew up हो रहा था ना मैं अभी बताती हूँ आपको थोड़ा पेशेंटली समझिये 370 तीन तलाग यूनिफर्म सिबिल कोड ये सब तो भारत के संबिदान में लिख्यूई चीजे हैं 1952 से आज तक खत्म हो जानी चाहिए थी लेकिन ये चीजे खत्म क्यों नहीं हुई ये खत्म इसलिए नहीं हुई क्योंकि एक इस्लामिस जमाद की एक वीटो पावर चलती थी और जिसको शासन में रावा था अगर वो उस नो गोन जोन को डिस्टर्ब करता था तो समझे कि शासन में आप आही नहीं सकते लेकिन जबसे ये सरकार शासन में आई तो उसने वो नो गोन जोन का हमेशा वाइलेशन किया और यही कारण है कि ये तड़प CAA के रूप में सामने आई क्योंकि ये मानने को मैं राजी नहीं हूँ कि जितने मुखिया यहां बैखे हैं उनको CAA कानून समझ नहीं आया मैं जानती हूँ कि वो इस कानून को बहुत अच्छे से समझते हैं और मैं मानती हूँ कि वो बहुत पढ़े लिखे हैं लेकिन बाब जो दूसके वो लगातार आम जनता को गुमरा करने का काम कर रहे हैं वो लगाता है लोगों को भड़काने का काम कर रहे है इसके जिन्मारी भी लेना सीखो अध्याग जी ये वोट बैंक की राजनीती वोट बैंक की राजनीती जो है वोट चला रही थी इस देश को लेकिन 2014 के बाद से वोट बैंक की राजनीती समाथ हो गई लोग तूट जाते हैं एक घर बनाने को लेकिन तुम तरस नहीं खाते बसियां जलाने को और कुछ लोगों का तो अगर आप इसी हास उठा के देखें तो वो बसियां जलाने में माहिर हैं मैं एक आकड़ा आपके सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ अध्यक जी जो कि इस देश में दंगों से संबंदित है कोई बहुत अच्छी बात नहीं है लेकिन फिर भी मैं ये आकड़ा आपके सामने प्रस्तुत जरूर करना चाहती हूँ कि देश में हिंसा हुई जब जब हिंसा हुई उसके लिए कौन लोग जिम्मेवार थे अधिकतर जो अभी नहरूजी का भी नान लिया गया था कि कॉलर पकड़ लिया मैं वैसे बात नहीं करना चाहती लाहोर में भी ऐसा हुआ था 1946 में और उन्होंने का था तो मैं क्या करूँ और ये मेरे अपने परिवार का विशे है मैं आज बूस बात को दोराना नहीं चाहती तो क्या रवईया था उसको तो आप छोड़ दीजे लेकिन दंगों का इतिहाद जरूर मैं बताना चाहूँगी जवालना नेरू जी के समय में 243 दंगे इस देश में हुए जो कि डॉक्यूमेंटेड है 1950 से 1964 के बीच में इंद्रा गांधी जी के राज में 1966 से 1987 और 1980 से 1984 के बीच में 337 दंगे इस देश में हुए एमर्जेंसी की मैं बात नहीं कर रही राजीव गांधी जी के राज में जो कि 1984 से 1989 तक का था 291 दंगे इस देश में हुए 1194 दंगों में से कॉंग्रेस का इतिहास है कि 871 दंगे उनके शासनकाल में हुए जिसका टोटल परसेंटेश 73 परसेंट आता है 73 परसेंट दंगों के जिन्देवार लोग यहां बैठे हैं और जब इनको हम शहर और बाकी तरीके से जब देखते हैं तो उसमें आता है कि 10 बड़े दंगे 18 जो बहुत बड़े भ्यानक दंगे इस देश के हुए है 18 बड़े दंगे कॉंग्रेस की एलाइज और कॉंग्रेस के शासन में हुए है तीन प्रेजिडेंट रूल के दौरान हुए है चार अन्य दलों के बीच हुए है और केवल एक दंगा जिसको यह बार-बार याद करते है लेकिन गुजरात का अगर इतिहास हम याद करें तो लोग हैरान होंगे कि गुजरात में हर साल दंगे होते थे और 2002 के बाद एक भी दंगा नहीं हुआ है अध्यक जी ये वो लोग है जिसके किरदार पे शैतान भी शर्मिंदा हो जिसके किरदार पे शैतान भी शर्मिंदा हो वो आए है यहाँ हमेल अस्यत करने हो अध्यक जी दिल्ली की जनता क्योंकि मैं दिल्ली से हूँ राजने से एक ना लहे लेकिन मैं यह बताना चाहती हो कि दिल्ली की जनता आज वाकरी रो रही होगी क्योंकि उन्हें अपनी गलतियों का खाम्याजा भुगत रही होगी फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री बस का किराया ये सब सोचकर करोडों की जो संपत्ती नश्ट हुई है वो याद कर रहे होंगे और अब मुझे लगता है इस शहर को जरूरत है एक फ्री इंटर स्टेट बारी ताकि लोग परिशान होकर जो बिजली शहरों से बिल्ली आते थे वापस अपने अपने शहर जाकर ज़रा शानती को महसूस कर सके और महफूझ महसूस कर सके अद्यख जी अधियख जी मैं एक कहने का तरीका है कि जिन लोगों ने दिल्ली को परिशान किया आज वही मल riff लगाने कि बात कर रहे है अधियख जी इन्होंने बात की 94 के दंगों की मनमौन सिंग जी की बात की मैं उनको ये बताना चाहती हूं कि वो भूल गए वो भूल गए कि कुछ आरोपित लोग आज मुख्य मंद्री के पत पर भी विराजमान है कुछ लोग भूल गए मैं इनको ये भी बताना चाहती हूँ कि 36 गंटे के अंदर जो की बहुत ही ध्यावा रूप ले सकते लेकिन 36 गंटे के अंदर इन दंगों पर कंट्रोल किया गया जिसकी तैयारी आज अगर हम हाइसाइट में देखे तो महीने बड़ते चल रही थी नीरोग वास नीरोग वास फिड्लिंग नीरोग वास फिड्लिंग विन रूम वास बर्निग I think he should remember the words of late Mr. गाजीव गांदी की बड़ा पेड गिरता है तो धर्ती हिलती है He displays this idiom better than anything else अज़ जी दिल्ली के MPs कहा थे दिल्ली के MPs जब दंगे हो रहे हैं तो सड़कों पर उतर कर उसको बेकाबू नहीं होने देना चाते वो चाते कि पुलीस अपनी कारवाई करे और पुलीस कारवाई करेगी अब आप अपने नेता से पूछिजे नेता के आज पीछे उड़ के पूछ लिजे कहा थे पाकिस्तान और टेरि선 के यह ख़ाफ जरूर है लेकिन ये भूल गए कि उनी के डर के मारे इन्होंने इतने दिन हिंदुश अनातियों को आज तक नाग्रिक्ता नहीं दी यो 25-25 साल से यहां पड़े हुए है हेट स्पीचिस हेट स्पीचिस तो जितनी गिनवाई है उमार खालिच से लेकर तमाम लोग जो अपनी और्गिनाइज़ेशन का नाम लिखते हैं यूनाइटिड अगेंस्ट हेट लेकिन ठीक उसके खिलाफ काम करते हैं वो हेट का प्रॉपिगांडा ही करते हैं ऐसी डिसेप्टिव राजमीती चल रही है इन्होंने ये भी कहा कि अजीट डोवाल को क्यों उतरना पड़ा अरे भाई NSA है NSA जो की सिक्योरिटी का इंचार्ज है वो उतरे तो मुसीबत और ग्रेम मंत्री का जवाब पुछते हैं ना तो वो सुपरवाइजरी बोडी है और उनको पता है इस बात का बहुत अच्छी तरीके से कि अगर वो किसी भी दंगा क्षेत्र दंगा पीड स्थाने में जाके बैठ जाये क्या ताकि पुलीस उनकी निग्रानी उनकी तरफ ही देखने लगे और अपना काम ना करे क्या चाहते हैं आप 24 तारीक को दिल्ली में जब हिंसा भड़की ग्रेह मंत्री अपने निवास पर शाम 7 बजे और इसलिए मैं आपसे पूछती हूँ कि आप किस तारीक की बात कर रहे हैं दंगा 24 तारीक को शुरू हुआ है 12.12 बजे दिन में और 7 बजे एक उच तरिये बैठक बुलाई गई जिसमें राश्ट्रिय सलाकार, ग्रेह सचिव, आईबी के निदेशक, आईबी के अन्य उच अधिकारी और डिल्ली के पुलीस आयुक सब लोग शामिल थे ग्रेह मंत्री ने हिंसा का विस्तार से आकलन लिया और पुलीस को सक्ट से सक्ट कारवाई करने का आदेश दिया ये राश को एक बजे तक लगातार इस्तिती का आकलन करते रहे 25 फरवरी को ग्रह मंत्री ने दिन की शुरुआत ग्रह मंत्रा लेके अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठक से की इसके उपरां दोपेर बारा बजे ग्रेम मंत्री ने नौट ब्लॉक में प्रमुक राजनेतिक दलों और अधिकारियों के साथ दिल्ली की इस्तिती पर एक बार और बैठक ली इस बैठक में श्री अनिल बैजल, उप्राजेपाल दिल्ली, अर्विन केजरिवाल, मुख्य मंत्री दिल्ली, सुभाष चौपडा, अध्यक्ष कॉंग्रेस दिल्ली, श्री मनोश तिवारी भाजपा अध्यक्ष, दिल्ली से श्री रामवीर विदूडी, दिल्ली विदान में विपक्ष के नेता और अन्य लोग उपस्तित थे, इस बैठक में ग्रह मंत्री ने उपस्तित लोगों से अनुरोत किया, कि दल्गत राजनीती से उपर उठकर इस्तित को नियंत्रित किया जाए, ग्रह मंत्री ने सभी राजनेतिक दलों से अपील की, कि वे लोग, अफवाओ को दूर करने के लिए अपने सांसदों, विधायकों, पार्षदों और पार्टी कैडर को जनता के बीच और प्रभावित इलाकों में वरिष्ट पलिस अधिकारियों के साथ बेजे, उन्होंने दिल्ली पुलीस को भी जनता के साथ बाचीत शुरू करने और जनत अधिकारियों के साथ बेठक की गई, दिल्ली पुलीस को सच्च्च करने के लिए श्री एन श्रिवास्तव को विशेश आयूक कानून एवं व्यवस्था न्यूक्त किया गया, शाम साड़े छे बजे ग्रह मंत्री ने अपने आवाज पर ग्रह सच्चिज आईबी के निद दिल्ली पुलीस आयूक श्री एसन श्रिवास्तव और अन्य अधिकारियों के साथ लंबी बैठक की, इस बैठक में शांती बाहाल करने और दिल्ली में कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए सक्ष वैसले लिए गए, ग्रह मंत्री ने दो बजे सुबा तक इस्थिती का आकलन किया, 26 परवरी को ग्रह मंत्री ने दिल्ली की इस्थिती के बारे में जानकी प्राप्स करने के लिए वरिश्थ अधिकारियों के साथ सुबा समिक्षा बैठक ली, इसके उपरान ग्रह मंत्री ने दिल्ली की इस्थिती के बारे में मंत्री मंदल को अबगत कर आया आप क्याबिनेट की मीटिंगी बात कर रहे थे। अधिकारियों के साथ समिक्षा बैठक ली इसके बाद सुरक्षा की समिक्षा के लिए ग्रह सचिव और आईवी के नितेशक के साथ नौट ब्लॉक में दो और बैठक की शाम में ग्रह मंत्री ने दिल्ली की समगर इस्तिती की जानकारी प्राप्ट करने के लिए ग्रे सचिब, आईवी के निदेशक, दिल्ली पुलीस आयूप, विशेश आयूप और अन्य वरिष्ट अधिकारियों के साथ नौट ब्लॉक में लंबी बैठकी अब भी आप जानना चाहते हैं ग्रे मंतरी क्या कर रहे थे अध्याख जी एक साल पहले मैंने एक किताब न्यू डेली कॉंस्पिरे सी लिखी थी और उसमें एक शब्थ था पुलिटिकल लाइओलोजी पुलिटिकल लाइओलोजी इस आर्ट अथ उसिंग लाइज अज़े प्रदेती हूँ मुझे नहीं मालूमता कि जो मन-घडण किताब है वो सच होने जा रही है इस को एडवाइज किया गया वाट इस है इस हापनें इस अधर पॉलिटिकल अगाटनिकल लाइच प्रदेती है थे इस अधर पॉलिटिकल लाइज आपनेंटिकल लाइज के रहें आज जो आपको दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है यही मर्चंट ऑफ के उस जो काम कर रहे हैं देश के विरोज में और मुझे कोई शक नहीं है कि यह सिनिस्टर प्लॉट को काम करने में बहुत सारे लोग शामिल है और यह जो प्रॉक्षी वाली बात है वो भी सब के सामने शाबित हो रही है अंत मैं अद्यक जी मैं आफरिम फातिमा का एक बयान जरूर बताना चाहते हूं एक छात्रे जेनियू की उनका एक बयान सर्फिस हुआ जिसमें उन्होंने कहा कि इस नौट अबाउट सेविंग डिमाप्रसी इस नौट अबाउट कॉंस्टिटूशन और प्रिजर्विंग स्पिरिट अइंडिया पुटिंग अपिनियन फ्लाग्स एंड रीडिंग प्रियांब्ल्स अफ कॉंस्टिटूशन को खास्तोर पर याद दिलाना चाहती हूं कि अगर वह प्रियांब्ल में सोचलिस्ट सेकिलर वर्ड की बात करते हैं तो वह 1976 में अमेंड्मेंड करके किया गया था और उस प्रियांब्ल को उस समें अमेंड किया गया था जब ऑपोजिशन के लोगों को जेल भीजा गया था अरे हिंदू और वही तो हम बता रहे हैं आपको हिंदू अद्यश जी जब संविधानी सेकिलर है हमारे विचार ही सेकिलर है हमारे विचारों को सेकिलर होके यह किसी के कहने की जरुरत नहीं है और यही कारण है हमुद की दो लाइन में मैं बात जरुर कहना चाहती हूँ कि इन्होंने कहा कि इसाई धर्म में 72 फिरके हैं और यहुदियों के 71 फिरके हैं और मेरे धर्म के अंदर एक दिन ऐसा आएगा कि 73 फिरके होंगे मुझे खुशी है आज इस बात की कि इस सेकिलर देश के अंदर वो 73 फिरके हैं कोई भी मुसल्मान मानने वाले देश में 73 फिरके नहीं है वो आपस में कभी सुननी को शिया नहीं पसंद किसी को एमदी नहीं पसंद किसी को हजारा नहीं पसंद ये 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 देश है सोकॉल हिंदू राष्ट जिसके अंदर वो तमाम फिर्के मौजूद है और उसका कारण ही यहां के बहुत संख्यक है मैं अंत में ग्रह मंत्री जी को एक बात कहना चाहती हूँ कि आपने जोवी राष्ट के मंत्री जी के नित्यत में इस देश में काम हुए है आप उन कामों को जारी रखिए क्योंकि वही देश निर्मान के सबको एक सुत्र में बानने वाले काम है और बहुत संख्यक भले ही चुप है लेकिन वो चुपी के साथ आपके साथ चटान बनके खड़ा हुआ है सुजन में चोट खाता है छेनी और हतोडी का वही पाशान मंदिर में भगवान होता है कर दो कर दो कर दो है